Hello friends, welcome to Shikha's garden. Winter flowers के तो जाने का समय हो गया है गार्डन में, लेकिन अब ये समय है जब वाटरलिलीज़ जो हैं वो डॉर्मेंसी से वेकअप हो रही हैं। धीरे धीरे उनका खिलना स्टार्ट हो गया है। तो आज मैं आपको दिखाऊंगी कुछ बहुत ही गुड ब्लूमिंग वेराइटीज़। तब तक बातें करते करते हम थोड़ा सा गार्डन देख लेते हैं। ये देखिए मेरे रोज़ेज़ हैं, पीछे क्रिसेंथेमम जाने का टाइम हो गया है। ये गैलार्डिया मैंने सीड से लगाया था, इसका ये कलर और इसका ये कलर मुझे बहुत अच्छा लगता है। इसके सीड्स मैं सेव करके रखूँगी। और देखिए मैं आपको बहुत ही खूबसूरत और प्यारा सा कलर दिखाती हूँ मेरे हिबिस्कस का। आ, ये जो है ये पहले बहुत ही लाइट और फैडी जैसा पिंक होता था जब ये नीचे था। मेरे नीचे वाले फ्लोर पे जो मेरा गार्डन है उस पर प्रॉपर धूप नहीं आती है, तो वहाँ मैंने सारे फ्लावरिंग प्लांट्स को अभी टेरेस पे शिफ्ट किया है। तो देखिए ये धूप का असर या सारे प्लांट्स यहाँ पर एक साथ हैं तो इनकी प्रॉपर केयर हो पाती है, अब उसका असर कह लीजिए। लेकिन इसने कलर बहुत एनहेंस किया है, इसकी ग्रोथ बहुत अच्छी हो गई है और अब जो है इसका रिज़ल्ट ये देखिए काफ़ी हेल्दी हो गया है ये प्लांट। और यहाँ पर मैंने एक स्टार फ्रूट का प्लांट लगाया है। इस बार मैंने अपने गार्डन में कुछ ग्राफ्टिंग वाले फ्रूट्स प्लांट को भी ऐड किया है। जो सेलर हैं उन्होंने मुझसे कहा है कि ये जो हैं 12 इंच के गमले में भी फ्रूट जो है वो देते हैं। तो एज एन एक्सपेरिमेंट मैंने इनको लगाया है। अगर कुछ रिज़ल्ट मुझे नहीं मिला तो बाद में मैं इनको कहीं शिफ्ट करवा दूँगी। तो ये देखिए ये मैंगो है, बारहमासी मैंगो। ये चाइनीज़ रेड गुआवा लगाया है मैंने। यहाँ पर मैंने लगाया है चीकू का प्लांट, ये लेमन है और उधर आपको मैंने अभी दिखाया स्टार फ्रूट का प्लांट। और ये जो है ये कैमेल कैमिला कैमेलिया कुछ तो नाम है, मैं भूल रही हूँ, ये था। और ये हैं सारे समर की सीडलिंग्स जिनको सेपरेट तो कर लिया था मैंने, कुछ अभी भी बाकी हैं सेपरेट करने को, जैसे कि ये हाइब्रिड एफ वन गेंदा है, इन सबको पॉट अभी मुझे देना है, ये कॉस्मोस। बाकी सबको मैंने सेपरेट कर लिया है, अभी ये बिल्कुल रेडी है पॉट में लगाने के लिए, अभी इन पे भी काम करना है मुझे। विंटर के जाने के बाद यहाँ वहाँ से पेटूनिया की सीडलिंग्स निकल रही हैं जिनको मैंने पॉट दिया है। देखिए ये सारे पेटूनिया इधर उधर सीड से निकले हुए हैं जिनको मैंने अभी हैंगिंग वाले बास्केट्स में लगा दिया है। इनको कहीं अभी समर की हाश धूप से बचाते हुए ऐसी जगह पे टांग दूंगी जहाँ पर पाँच छः घंटे की प्रॉपर सनलाइट मिले, बट एकदम हार्श सनलाइट ना मिले। तो ये देखूंगी मैं समर में कैसा रिजल्ट देते हैं। और चलिए आपको जल्दी से दिखाती हूँ कुछ वाटरलिलीज़। देखिए फ्रेंड्स, ये है येलो कोराकुट का प्लांट। repotting करने के बाद सबसे पहले जो फ्लावरिंग करना स्टार्ट हुआ है ये यही प्लांट है ट्रॉपिकल। और इसमें अभी जो फ्लावर है फर्स्ट फ्लावर ट्रॉपिकल में, पहले कुछ फ्लावर आपको छोटे मिलेंगे, इमेच्योर मिलेंगे, हो सकता है कलर भी उनका लाइट हो, अब जैसे जैसे ये ब्लूम होता जाएगा, ये अपना शेप एंड साइज़ और कलर सब कुछ जो है ये और बेटर करता जाएगा। तो पंद्रह से बीस दिन पहले मैंने इनको रिपोर्ट किया था और अब जो है रिपोर्टिंग का रिज़ल्ट मिलना स्टार्ट हो गया है। ये पहला फ्लावर है और एक और चीज़ मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। देखिए, ये मेरा वारिंडा का प्लांट है। ये देखिए, टैगिंग की है मैंने। जो लोग मुझसे व्हाट्सएप में कनेक्टेड हैं वो मेरा स्टेटस देखते हैं, वो जानते होंगे कि लास्ट वीक मैंने इस प्लांट को सेल पे निकाला था। लास्ट वीक मैंने इसको रिपोर्ट किया था। उस समय एक छोटी सी बर्ड थी और रिपोर्टिंग के बाद, रिपोर्टिंग शॉक को झेलने के बाद भी देखिए ये बर्ड मैच्योर हो गई है। और ये मेथड वही है, अगर आप देख सकते हैं तो टब के कॉर्नर में मैंने प्लेस किया है। डिटेल वीडियो के लिए आप मेरा ये वीडियो देख सकते हैं कि हार्डी में ज़्यादा फ्लावर पाने के लिए उसको कैसे लगाया जाए। और इस प्लांट के और भी ऑर्डर्स थे, ये जो है इनमें दो तीन है, लेकिन इनमें चूँकि बर्ड्स आ गई है इसलिए मैं भी इस वीक इनको डिस्टर्ब नहीं करूँगी। जब ये फ्लावरिंग हो जाएगी उसके बाद ही मैं इनको भेजूँगी, इसके एक्स्ट्रा राइजोम्स को भी। अभी स्पॉट को मैं बिल्कुल डिस्टर्ब नहीं करूँगी। तो जिन लोगों ने वारिंडा के लिए ऑर्डर किया है प्लीज़ एक वीक रुक जाइए। अगर मैं इसको इस सिचुएशन में निकाल के भेज दूँ तो भी ये बर्ड जो है वो ट्रांजिट के बाद ये ब्लूम नहीं हो पाएगी। तो बेटर है कि मैं अच्छा सा कोई ब्लूम देख लूँ, उसके बाद मैं आप लोगों के लिए भेज दूँगी। और उसके अलावा और दिखाती हूँ जो कुछ थोड़े बहुत अभी गार्डन में वाटरलिलीज थोड़े से कम हैं क्योंकि अभी खिलना स्टार्ट हो रहे हैं। ये है क्लाइडिकिन्स का प्लांट, ये भी काफ़ी अच्छा ब्लूमर है। वैसे एक चीज़ मैंने देखी है, कभी-कभी repotting करने के बाद प्लांट बहुत जल्दी और बहुत अच्छा रिस्पॉन्स करते हैं। मुझे ऐसा लगता है राइजोम्स को छेड़ देने से वो डॉर्मेंसी के बाद हल्का सा जो शौक मिलता है ना, वो उनको ब्लूमिंग करने में आ, मदद करता है। बट ये मुझे अभी इस चीज़ को मैं थोड़ा सा ऑब्ज़र्व करूँगी और जब मैं कुछ श्योर हो जाऊँ तब मैं आपको बताऊँगी, क्योंकि जो भी मैं अपने वीडियोस में बताती हूँ वो सिर्फ मैं अपने एक्सपीरियंस से बताती हूँ। कोई हॉर्टिकल्चर वगैरह की पढ़ाई तो मैंने की नहीं है, जो भी मैं शेयर कर रही हूँ वो मेरा एक्सपीरियंस है। तो ये चीज़ मैं थोड़ा ऑब्जर्व करूँगी। ये अभी मैंने वारिंडा में भी देखा, रिपोर्टिंग के बाद बर्ड ने ज़्यादा अच्छा परफॉर्म किया। यही चीज़ क्लाइड डिकिंस को तो मैंने दो दिन पहले ही डिस्टर्ब किया था। आ, मेरे एक बायर हैं, उनको क्लाइड डिकिंस भेजना था मुझे। और अब लास्ट में चलते चलते आप लोगों को दिखाती हूँ फर्टिलाइज़र का। अभी तो मैंने फर्टिलाइज़र के बाद का इफ़ेक्ट पे एक वीडियो डाला था कि कैसे पानी हरा होता है। ये देखिए, इस पॉट को मैंने फर्टिलाइज़र दिया था, यहाँ पे सेंटर में दिया था, ग्रोथ यहाँ पर आप देख रहे हैं बर्ड इसमें आ गई है। वैसे ये बहुत अच्छी वैरायटी है सियाम अंबर, एक्चुअली ये गुड ब्लूमर है। मैंने आप लोगों को बताया था कि जब मैंने फर्टिलाइज़र दिया था तब एक छोटी सी बर्ड थी इसमें, वो फर्टिलाइज़र देने के बाद ब्लूम हो गई, तो वो तो स्पेंट हो गई, लेकिन देखिए नई बर्ड्स भी आना स्टार्ट हो गया है। तो ये एक प्रैक्टिकल अपडेट है फर्टिलाइज़र देने के बाद का। मैंने क्वांटिटी का भी ध्यान रखा, वेदर जो है परफेक्ट है अभी फर्टिलाइज़र देने के लिए। तो ये फर्टिलाइज़र का रिज़ल्ट है। जो लोग भी फर्टिलाइज़र देना चाहते हैं वो दे सकते हैं। देखिए अगर आपने सही तरीके से दिया तो प्लांट अच्छा परफॉर्म करेगा। तो ये था आज का छोटा सा वीडियो। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।